नमस्कार, आदाब। NewsClick के Daily Round-up में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। केरल विधानसभा ने प्रस्ताव पारित कर केंद्र के तीनों कृषि कानूनों को वापस लेने को कहा। दो कदम चले, दो कदम और, फिर 4 जनवरी को सरकार और किसानों के बीच बातचीत। क्या है ये कोविड-19 का नया स्ट्रेन, जानेंगे डॉक्टर सत्यजीत रथ से। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में रिकवरी रेट बढ़कर हुआ 96.04%। केरल विधानसभा ने प्रस्ताव पारित कर केंद्र के तीनों नए कृषि कानूनों को वापस लेने की मांग की है। मुख्यमंत्री Pinarayi Vijayan ने केंद्र के तीन नए कृषि कानूनों के खिलाफ बृहस्पतिवार को विधानसभा में प्रस्ताव पेश किया और भाजपा पर निशाना साधा। किसानों के मुद्दों पर चर्चा करने और उनके साथ एकजुटता व्यक्त करने के लिए बुलाए गए एक घंटे के विशेष सत्र में यह प्रस्ताव पेश किया गया। विजयन ने प्रस्ताव पेश करते हुए नए कानूनों को तत्काल वापस लिए जाने की मांग की और कहा कि देश किसानों द्वारा किए गए इतिहास में अब तक के सबसे प्रभावशाली प्रदर्शनों में से एक को देख रहा है। उन्होंने आरोप लगाया कि केंद्र के कृषि कानून किसान विरोधी हैं और कॉरपोरेट को फायदा पहुंचाने वाले हैं। केंद्र सरकार और किसानों के बीच बीते दिन छठे दौर की बातचीत का भी कोई ठोस समाधान नहीं निकल पाया। ठोस इसलिए कि किसानों की दो बड़ी मांगें जिसे लेकर पूरा आंदोलन शुरू हुआ था, तीन कृषि कानून वापस लेना और एमएसपी की कानूनी गारंटी करने पर कोई सहमति नहीं बनी। लेकिन फिर भी पूरी बातचीत को सकारात्मक बताया जा रहा है क्योंकि तीसरे और चौथे नंबर की मांगें मान ली गई हैं। हालांकि उन्हें मानने में पहले दिन से ही ज़्यादा मुश्किलें नहीं थी। बातचीत में दो मुद्दों पर सहमति बनी है। इनमें से एक है दिल्ली और आसपास को लेकर पर्यावरण से जुड़े कानून में किसानों को पराली जलाने के लिए जो ठंड का प्रावधान है उसे हटा दिया जाएगा, और दूसरा है बिजली संशोधन बिल 2020। ये बिल अभी आया नहीं है बल्कि प्रस्तावित था, इसलिए इसे भी वापस लेने की बात मान ली गई है। और राज्यों में जिस तरह किसानों को सिंचाई की बिजली के लिए छूट मिलती रही है वो मिलती रहेगी। इस एपिसोड में सत्यजीत रथ और प्रबीर पुरकायस्था बात कर रहे हैं अफ्रीका और यूके में पाए गए कोविड के नए म्यूटेशन के बारे में। उन्होंने टीकाकरण को भी लेकर चर्चा की। आइए सुनते हैं।
हमने ये समझना नहीं चाहिए कि एक समस्या का हल निकल गया तो बस बात बन गई, आगे चिंता की जरूरत नहीं है। यूं हरगिज नहीं होगा। हमने और विषाणु ने साथ जीने का कोई एक संतुलन ढूंढना है। वो आगे चलते आते एक दो सालों में अपन ढूंढ लेंगे। उसमें टीका एक घटक मात्र है, पूरा जवाब नहीं है। तो ये देखिएगा कि जो जिसे कहना नहीं चाहिए लेकिन लोग कहने लगे हैं कि साउथ अफ्रीकन वायरस है, इंग्लिश वायरस है। असल में बात यह है कि जब आप वायरस का संक्रमण कम कर देते हैं, कैसे? जैसे कि शारीरिक दूरीकरण करके, तब उस वायरस का जो वेरिएंट है जो और आसानी से संक्रामक है, उसे फायदा मिल जाता है और संक्रमण उसका बहुत ज्यादा होता है। बिल्कुल यही उन दोनों उदाहरणों में हो रहा है, और भी कई जगह होता होगा, हम जानते नहीं है। सच्चाई तो ये भी है कि इंग्लैंड में बहुत बड़े पैमाने पर वायरस की पूरी सीक्वेंसिंग होती है, जो दुनिया में और जगह नहीं होती। दुनिया में जितने SARS-CoV-2 के पूरी श्रृंखलाएं नापी गई हैं, उनमें से एक तिहाई से ज्यादा इंग्लैंड में है। तो अपन ये कहें कि हिंदुस्तान में मिले नहीं हैं, जो मिले हैं वो इंग्लैंड से आए हुए हैं, जो अभी हाल में कल जो बात हुई है। लेकिन सच्चाई तो ये है कि हमने सारे देश में कुल मिला के 5, 6, 7 हजार तक कुछ सीक्वेंसिंग करी हुई है। इंग्लैंड ने, छोटे देश ने इससे कई गुना ज्यादा करी हुई है। तो हमें मिला है, हमें है नहीं है, इसके बारे में हमने जांच नहीं करी, तो हम कैसे कह सकते हैं कि है या नहीं है। तो लेकिन ये तो होना ही है। रही टीके की बात, टीके को लेकर आज की तारीख में जो छोटे छोटे बड़े प्राथमिक नतीजे हैं वो ये कहते हैं कि अभी के टीके इस वेरिएंट के लिए भी काम आएंगे, लेकिन पूरा पक्का सबूत अभी तक सामने नहीं आया। आते चंद दिनों में, हफ्तों में भी नहीं, आते चंद दिनों में शायद मिल जाएगा, लेकिन आशा, संभावना ये है कि काम कर जाएंगे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इस विषाणु में, वायरस में ऐसे आगे चल के बदलाव नहीं हो सकते कि वो वैक्सीन के, टीके के असर से छूट जाए। तो इसलिए आगे चलते हमें इस विषाणु के खिलाफ टीकों पर रिसर्च की और नए टीकों के निर्माण की चलते चलते जरूरत पड़ती रहनी है, लगातार प्रयास जारी रहने की जरूरत।
नए टीके फिर जरूरत हो सकती, लगातार प्रयास हमें करने। लड़ाई लंबी है आपके, मतलब जैसे फ्लू वायरस से ज़्यादा खतरनाक है, इसीलिए लड़ाई ज़्यादा सीरियस है, पर उतना ही लंबा होने की संभावना है।
केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज गुरुवार 31 दिसंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटों में कोरोना के 21,822 नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा कोरोना से 299 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित 26,139 मरीजों को ठीक किया जा चुका है और कुल एक्टिव मामलों में 4,616 मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर 1,02,66,674 हो गई है, जिसमें से अब तक 1,48,738 मरीजों की मौत हो चुकी है।
स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार रिकवरी रेट बढ़कर 96.04% हो गया है, यानी कुल मामलों में से अब तक 98,60,280 मरीजों को ठीक किया जा चुका है। देश में अब एक्टिव मामलों की संख्या घटकर 2.50% यानी 2,67,656 हो गई है। आज के Daily Round-up में बस इतना ही। NewsClickin के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी ज़रूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो भी करें। NewsClick देखने के लिए शुक्रिया।